पे लाठीचार्ज हुई है सर पटना में जिस तरीके से
लाठीचार्ज हुई है
होता रहता है वो, उसके इसका थोड़ी मतलब है। पहला बार हुआ है क्या लाठीचार्ज? मैंने इस देश में अगर पहला बार हुआ हो, इस प्रदेश में पहला चार्ज, हमको मालूम नहीं है कि कहाँ लाठीचार्ज हुआ कहाँ नहीं हुआ। लेकिन कानून तोड़ के कोई भी अगर करता है तो वहां पर स्वाभाविक तौर पर कानून को स्थापित करना पड़ता है। तो एक तरफ जंगल राज है, एक तरफ कानून स्थापित किया गया तो वो है, तो कौन सा राज खोज रहे हैं वो?
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार SSC CGL 3 सचिवालय सहायक पेपर लीक का विवाद आज आपने देखा किस प्रकार से परीक्षा रद्द कराने को लेकर जो तमाम BSSC के अभ्यर्थी थे वो राजधानी पटना की सड़कों पर उतरे थे। पटना कॉलेज से उन्होंने पैदल मार्च शुरू किया था और आयोग के कार्यालय तक वो पहुंचने वाले थे, लेकिन बीच में ही डाक बंगला चौराहे पर पुलिस प्रशासन द्वारा उन्हें रोका गया और उन पर जमकर लाठियां भी बरसाई गई। किसी का सर फूटा, किसी का हाथ टूटा, किसी को कुछ पता नहीं क्या हुआ। लेकिन इसी पर जब JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ये सब चीजें होती रहती हैं। क्या कुछ कह रहे हैं, पूरा वीडियो पहले हम आपको सुनाते हैं।
एक चीज का इतिहास बदल रहे हैं, अलग अलग परिभाषा बदल रहे हैं।
सर कौन सी कार्रवाई कर रही है?
पता नहीं, विजय सिन्हा जी नेता हैं और नेता का काम बोलना होता है। उनके नाम के साथ, उनके पद के साथ नेता लगा हुआ है। तो नेता जिसके नाम के साथ लगा होगा वो कुछ बोलेगा तभी ना उसको उसकी माना जाएगा कि वो नेता है।
छात्रों पे लाठीचार्ज हुई है सर पटना में जिस तरीके से।
लाठीचार्ज हुई है
होता रहता है वो, उसके इसका थोड़ी मतलब है। पहला बार हुआ है क्या लाठीचार्ज? मैंने इस देश में अगर पहला बार हुआ हो, इस प्रदेश में पहला चार्ज, हमको मालूम नहीं है कि कहाँ लाठीचार्ज हुआ कहाँ नहीं हुआ। लेकिन अगर कहीं हुआ है, कोई अगर जो कानून है उसको तोड़ता है, उनको तोड़ने की इजाजत नहीं है। कहीं भी प्रजातांत्रिक ढंग से कोई भी विरोध प्रकट करने का हक किसी को भी है, लेकिन कानून तोड़ के कोई भी अगर करता है तो वहां पर स्वाभाविक तौर पर कानून को स्थापित करना पड़ता है। तो एक तरफ जंगल राज है, एक तरफ कानून स्थापित किया गया तो वो है, तो कौन सा राज खोज रहे हैं वो?
तो अभी आप सुन रहे थे JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को, जो कि साफ तौर पे ये कहते सुनाई दिए कि उनको नहीं पता किसको कहां पर कब लाठीचार्ज किया गया, किसके ऊपर किया गया, किसने किया, लेकिन अगर आप कानून तोड़िएगा तो उसका सजा तो आपको मिलेगा। उन्होंने ये भी कहा कि ये नई बात नहीं है, जो भी कानून तोड़ता है उस पर लाठीचार्ज होती है और केवल इसी प्रदेश में नहीं, हर जगह पर यही सब होता रहता है। देखिए, बिहार एसएससी सचिवालय सहायक बहाली 8 वर्षों के बाद आई थी। लगभग 9 लाख अभ्यर्थियों ने इसके लिए आवेदन किया था। 23 और 24 दिसंबर को 3 पालियों में यह परीक्षा आयोजित कराई गई थी, लेकिन प्रथम पाली के दौरान से ही ये खबरें चलने लगी थी कि पेपर लीक हो गया। उसके बाद छानबीन की गई, जांच टीम बैठी, जांच हुई, एक पाली की परीक्षा को रद्द किया गया, लेकिन दूसरी और तीसरी पाली की परीक्षा को रद्द नहीं किया गया। उन्हीं दो पालियों की परीक्षाओं को रद्द कराने के लिए और एक बार फिर से पारदर्शी और निष्पक्ष तौर पर परीक्षा कराने के लिए ये तमाम अभ्यर्थी अपनी मांग को लेकर सड़कों पर उतरे थे और ये कार्यालय यानी कि BSSC के कार्यालय जाकर वहां पर अपना ज्ञापन सौंपने वाले थे। इसके पहले भी इन्होंने पहले ट्विटर पर आंदोलन किया था, लगभग 6 लाख ट्वीट हुए थे, लेकिन जब सरकार ने नहीं सुना तब आज ये सड़क पर उतरे थे और उस दौरान उन्हें रोकने के लिए पुलिस ने बल का प्रयोग किया, जिसमें जो अभ्यर्थी थे उन्हें काफी गहरी चोटें आई हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।